वेलकम बैक दोस्तों मेरा नाम है रूपाम और आप सभी का स्वाह करता हूं हमारे वुटूप चाहिए पर आज मैं बहुत इंट्रस्टिंग बाइक के वारें बात करने वाला हूँ अब इसके प्राइज इसके स्पेक्स इसके स्पेसिफिकेशन सारे चीव बताऊंगा और क्या इंडियो देखना बिलकूल मत मिसका नहीं तो समय नहीं आएगा और वीडियो स्टाट के मिलें नीचे जो सब्सक्राइब का बटन है रट कलर में उसको क्लिक करें ग्रेमर करते है वीडियो की नूटिफिकेशन्स आप लोग को नहीं मिलेंगे वैसे बात कुरोकर इंडियन मार्केट में आजकल एक नया चलन्ज चल रहा है कि लोग प्राइजिंग में कैसे आप हाइएंड बाइक का फील ले सकते हैं उसमें काफी अच्छे कारगर सावित हुआ है क्ये ट बाइक की देती है लेकिन पावर में थोड़ी कमी है लेकिन लोग अभी भी उस चीज को कॉंपरमाइस करके गाड़ या पर्चेस कर रहे है क्योंकि उनका जो शॉक है वो पूरा हो रहा है तो यह चीज अब बाहर की दूसरे कंपनिया भी नोटिस कर रही है लाइक सुजु की पाड़ी की बात करूंगा इस गाड़ी के अगर मैं देखा जाए के फुर्ली बाइक का वह ती आपसके डिजाइन बहुत लिए है और देखन पार यह दन बहुत आपस्पोर्ट केटेग्री की गाड़ी आते और यह जो डिजाइन इटेशन ने सुजुकी का वो भी लेकिन उसको जिएन है वह आपको जिक सर में अल्रेडि हम इन्डियन मार्केट में अल्रडी है वैसा ही आपको सेट अप देखने हो मिलता है अगर मैं बात करो इसके हैंड़ बार के तो इसमें clip on handle बार देखने हो मिलता है split seat देखने को मिलता है, body cover देखने को मिलता है, side exhaust देखने को मिलता है, बड़े बड़े आपको rotor pedal disc देखने को मिलता है, गाड़ी का ergonomics देखेंगे तो आपको काफी sportiness में ये गाड़ी प्रोवाइड होती है, इस में आपको 4 color combination देखने को मिलता है, प्लस उसमें से एक MotoGP वाल जादा shine करती है, 125 CC का engine है, लेकिन liquid cool है, DOC engine है, 4 volt technology के साथ आता है, जो power output निकलता है, 14 BHP का power output at the rate 10,000 rpm, जो torque इस गाड़ी में देखने हो मिलता है, इसमें आपको 6 speed transmission देखने हो मिलता है, जो average है जो बहार मार्केट में अल्रेडी देखा गया है, 40 से 50 के बीच में ही मिलता ह जैसे भी हमारी KTM 125 है इंडियन में, उसको भी 40 से 50 के बीच में ही average मिलता है, उससे जादा नहीं मिलता है, मैंने तो बहुत लोग से पूछा है, तो लोग बोलते 40, 45 तक easily मिल जाता है, तो बातों के गाड़ी के इंजन स्पेसिफिकेशन की, अब बात ये मेन मुझती की बा है, और international market में आपको मिलता है, dual channel ABS as a standard, लेकिन अगर Indian market में आएगी, तो single channel आराम सो जाएगा, यहाँ पे एक्तम सीधा सीधा company cut down कर देगी, और price कम कर देगी, वही अगर मैं wheel size और tire size की बात कुर तो 17 inch के wheel से front and rear में, लेकिन जो tire size हो 90 by 80 का front tire और पीचे 100 and 30 by 70 का rear tire है, पीच आट में 5.5 से, जिसकी height है, वह easily इस गाड़ी को चला सकते है, उससे कम height वाले भी चला सकते है, थोड़ा tipto होगा, लेकिन हाँ, चलाने में कोई problem नहीं आएगे, ground range की बात करो, तो जैसे seat height कम है, तो ground clearance भी कम हो जाता है, 15 mm का आपको इसमें ground clearance देखने हो मिलता है, आप मैं प्राइजिंग की तो क्या होगी, इंडियन प्राइजिंग, अगर इंडियन में लाउंच होती है, तो हाँ, अल्मोस्ट एक लाग, एक लाग, दस हजार के करीब करीब होगी, और अगर ये power output के साब साथी, तो इंडियन मार्केट में easily एक लाग तीस हजार रुपे का होग इसका एक शुरूम प्राइस, तो बात होगे, इसकी राम कथा कि गाड़ी में दिखेगा क्या और मिलेगा क्या, बात आती है कि कब ये लाउंच होगी, तो अभी तो ये गाड़ी इंडियन मार्केट में नहीं लाउंच होगी, फिलाल तो, लेकिन हाँ, इन फ्यूचर अग अच्छा होगा अगर ये जैसी इंडियन मार्केट में लाउंच होती है, फिलाल अभी तो लाउंच नहीं होगी, लेकिन गाड़ी देखा जातो बहुत अच्छी है, मेरा ओपिनियन अगर चानना चाहेंगे तो मैंने चलाई तो है नहीं, लेकिन लुक और फिल और पावर गाड़ी में आती है, वो थोड़ा हाई प्राइजिंग में आती है, आप लोग को कहा रहा है इस गाड़ी से लेटेड, प्लीज आप कमेट करके जरू बताना, मैं आप लोग के कमेट बहुत पड़ता हो, उसमें अच्छा लगता है, तो मैं कुछ रिप्लाई भी करता हो, तो प्लीज कमेट जरू करना, और इतना वीडियो देखते हो, तो सब्सक्राइब फ्री है, लाइक फ्री है, बस करो और चले जाओ, कोई पूछ थोड़ी राग कि क्या हो रहा है, करके चले जाओ, प्यार बाटो अच्छा लगीगा, तिल देन, I will see you soon in my next video, next vlog, next review, और इस कोई भी सवास सुजाओ, कुछ भी तो प्लीज से जो इंस्टार्राम को है, जो हैंडलेट देखते हैं, इसको फॉलो करेए, विटिन 24 आप, विटिन 48 आप, अगर आपना मैसेज कहें, तो में रिबलाई देदूँगा, तिल देन, बाई, और चाओ